Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग simple blouse four tucks blouse की सिलाई सीखने वाले हैं। तो आप लोगों के जितने भी डाउट्स होते हैं, जितने भी कमेंट्स करके पूछते हो, जैसे किसी का ब्लाउज़ फिटिंग नहीं आ रहा है, कैसे क्या, सारी प्रॉब्लम आज की इस वीडियो में आपको कवर करने वाली हूँ। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और फिर अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ ना आए उसके बाद मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, ठीक है। हम लोगों ने इसकी कटिंग पिछले वीडियो में देखा था और अब हम यहाँ पर सिलाई देख रहे हैं। तो फ्रंट पार्ट ले लेना है और सबसे पहले यहाँ पर टक्स कंप्लीट करना है। तो हमेशा टक्स में हम डबल सिलाई लगाते हैं, तो बस इसी तरह से हमें चारों टक्स कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर हम चारों टक्स जैसे हमने निशान लगाया था वैसे ही यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो बस यहाँ पर हम ये सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने चारों टक्स बना लिया है। अब जैसे हमने यहाँ पर इसको कंप्लीट किया है, ये हमारी एक कटोरी बन के रेडी हो जाएगी, देख सकते हो। अब इसके बाद इस सेम तरीके से हम दूसरी वाली, दूसरे वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिया है। अब हम इनको सीधा करके रख लेंगे इस तरह से। अब इसके बाद यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह से हुक पट्टी आई पट्टी ले लेनी है। और यहाँ पर देखो इसको पट्टी को ऐसे रखेंगे तो इधर साइड हम बढ़वा पट्टी लगा रहे हैं और उधर साइड जो हमने साइड में रखा उसको हम घटवा पट्टी लगाएंगे। तो बढ़वा पट्टी कैसे लगानी है, इस तरह से आगे से सिलाई लगा देना है पट्टी को रखते हुए सीधे साइड से। अब जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे। इसके बाद इसको अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे और फिर से इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे और फिर यहाँ पर अब हम ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। तो ये हो गई हमारी बढ़वा पट्टी। अब अब हम यहाँ पर घटवा पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह से ये हमने अपना ब्लाउज़ ले लिया। लेने के बाद अब हम इस पट्टी को ऐसे बराबर से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए आगे से सिलाई लगा लेंगे, जैसे हमने उस वाले पट्टी में लगाया था। अब इसको पूरा ओपन करेंगे, जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। इसके बाद इस पट्टी को हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे, फिर से पूरा अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। और यहाँ पर अब हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा देंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें तुरपाई करनी होती है। तो ये हमारी बड़ी बखिया हो गई कंप्लीट। तो मेरे पास एक बार कमेंट्स आया हुआ था कि हमें छींट वाले ब्लाउज़ में भी कटिंग और सिलाई बता दीजिएगा। तो देख लो सेम बिल्कुल वही होता है, बस केवल आप लोगों को पता नहीं क्यों आप इतना कंफ्यूज होते हो। तो देखो यहाँ पर हमने बैक पार्ट ले लिया है। लेने के बाद यहाँ पर अब हम बैक पार्ट में जो हमने डॉट के निशान लगाया है उनको कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से दोनों डॉट कंप्लीट कर लेना है।
तो हमेशा डॉट में हो या फिर टक्स में हो, डबल सिलाई ही चलानी होती है, जिससे कि ये खुलने के चांस ज़्यादा ना रहें, ठीक है। इसके बाद इसको इस तरह से रखना है। रखने के बाद जो हमारा सीधा साइड ऊपर की साइड को रहेगा, अब जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको हम इस तरह से रखेंगे, दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को मिलाते हुए, और बस यहाँ पर इस तरह से मिलाएंगे। मिलाने के बाद ऊपर की साइड हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने एक शोल्डर जोड़ लिया है, सेम तरीके से दूसरा वाला शोल्डर भी हमने जोड़ लिया है। अब यहाँ पर हम सीने का नाप डालेंगे, नीचे कमर का नाप डालेंगे। तो बस यहाँ पर हम सीने का नाप डाल देते हैं, जितना भी हमारा सीना साइज है हम यहाँ पर डाल देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सीने का नाप डाल दिया। इसके बाद नीचे कमर का नाप डाल देंगे। तो जो भी हमारा कमर का साइज है कमर का नाप डाल देना है। तो जो हमारा कमर की पूरी गोलाई होती है उसका दूसरा भाग करके लेना होता है और ऐसे निशान लगाना है। अब कमर वाले पॉइंट से और नीचे मतलब जो हमारा वो सीने का पॉइंट है और नीचे कमर का पॉइंट है उनको मिलाते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो सिंपल सा है, यहाँ पर आप लोगों को फिटिंग डालनी है इसी तरह से। पता नहीं क्यों आप लोग कंफ्यूज होते हो या फिर आपकी फिटिंग सही नहीं आती। जैसे मैं सेम तरीके से बताती हूँ ना, वैसे ही अगर आप कटिंग और स्टिचिंग करोगे तो कभी आपका ब्लाउज़ गड़बड़ नहीं होगा और अच्छी फिनिशिंग के साथ में आपका ब्लाउज़ बन के रेडी भी हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमने इधर कंप्लीट करा। सेम इसी तरह से फिटिंग हम दूसरे साइड भी कंप्लीट कर लिए हैं, आप देख सकते हो। अब यहाँ पर हम स्लीव्स तैयार करेंगे। तो स्लीव्स के लिए हम यहाँ पर अपनी स्लीव्स ले लेंगे। तो इसके लिए हमने जैसे हम कटिंग किया था तो स्लीव्स के लिए कपड़ा कम था, तो हम यहाँ पर आगे की साइड से फोल्ड करने के लिए पट्टियाँ निकाली थी, जिनको जिन पट्टियों को यूज़ करके हम आगे से फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से इसको हमने फोल्ड करा, इस तरह से कट करा और यहाँ पर एक पट्टी तैयार कर लेंगे और इस पट्टी को इस तरह से सीधे साइड में रखेंगे और सीधे साइड में रखने के बाद एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ सिलाई लगा लेंगे। ये हमने सिलाई लगा दिया। अब इसको पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो मार्जिन है पट्टी की साइड को करेंगे और सिलाई लगा देंगे। अब ये सिलाई लगाने के बाद इस पट्टी को पूरा अंदर की साइड को फोल्ड कर देंगे और सीधे साइड में हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद इसको हम इस तरह से अंदर की साइड को एक बार फोल्ड करेंगे, क्योंकि ये हमारा कटा हुआ फैब्रिक है, उसको अंदर की साइड को फोल्ड करके बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स तैयार किया है, सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स को भी तैयार कर लेंगे। तो जो हमने कटिंग किया था तब आपको दिखाया था, इतनी हमारी पट्टी थी, इसी से हमने इसको तैयार कर लिया।
अब हम स्लीव्स को इस तरह से डबल करके रखेंगे दोनों स्लीव्स को। तो उल्टा साइड बाहर की साइड को रखना है, सीधा साइड अंदर की साइड को। और यहाँ पर आगे की साइड बॉटम का नाप डालना है, यानी कि स्लीव्स की फिटिंग का नाप डालना है। ये हमने यहाँ पर स्लीव्स की फिटिंग का नाप डाल दिया और बस यहाँ पर इस तरह से तिरछे में लाइन खींच देनी है। तो नीचे की साइड लगभग एक इंच का कपड़ा छोड़ते हुए लाइन खींचनी है दोनों स्लीव्स में। और बस यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है बिल्कुल बराबर बराबर से। इस तरह से ये हमने दोनों स्लीव्स में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हम इनको सीधी कर लेंगे। तो बस इस तरह से इन्हें हम सीधी कर लेते हैं। अब सीधी करने के बाद यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स को लगाएंगे अपने आर्म होल पे। तो इसको कैसे लगाना है चलो सीखते हैं। सबसे पहले जो हमारा हाफ इंच ऊपर की साइड डाउन होता है उनको ऊपर की साइड को रखना है, ब्लाउज को सीधा वो उल्टा करके, ठीक है। अब जो हमारी स्लीव्स जिधर की है उसको हम उस उधर ही आर्म होल में इस तरह से डालेंगे और ऐसे डालने के बाद दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर से नापेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर से नाप लिया है। और नापने के बाद अब हम यहाँ पर दोनों की फिटिंग बिल्कुल बराबर से नापेंगे। मतलब पहले देख लेंगे कि दोनों की गोलाई जो हमारे ब्लाउज़ की गोलाई है, आर्म होल की गोलाई है, दोनों बराबर है या नहीं। अगर कम ज़्यादा होती है तो फिर उसको खोल के या फिर उसमें थोड़ी सिलाई लगा के एडजस्ट करना पड़ता है जिस तरह में आता है। तो यहाँ पर पहले तो हम देखते हैं कि क्या फिटिंग है या फिर नहीं है। तो देख सकते हो फिर से हमारी सिलाई के पास सिलाई अगर मिल के आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, फिर कोई सिलाई नहीं लगानी पड़ेगी। ये हमारी बिल्कुल फिटिंग से फिटिंग सिलाई मिल के आ चुकी है। अब यहाँ पर हम कैसे सिलाई कैसे लगाएंगे तो चलो देखते हैं। देखो यहाँ पर इनको दोनों को बराबर से मिलाना है। मिलाने के बाद यहाँ पर जो हमारा मार्जिन है ना फ्रंट पार्ट का, उसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और हाथ से दबा के रखेंगे तीरा बना के। और इसके बाद जो हमारा स्लीव्स का मार्जिन है उसको हम उसके अपोजिट साइड फोल्ड करेंगे तीरा बना के इस तरह से। और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो दोनों ही फैब्रिक को हमें सिर्फ हाफ इंच का मार्जिन ही छोड़ना है, ज़्यादा एक दूसरों मतलब बराबर बराबर से ही छोटा बड़ा नहीं करना है। इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया है। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स तैयार किया है, सेम इसी तरह से हम दूसरी वाली स्लीव्स को भी लगा के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों स्लीव्स लगा के तैयार कर लिया है। अब नीचे का फोल्ड करेंगे तो जो हमने यहाँ पर पिन वगैरह लगा के रखा था उनको निकाल देंगे और निकालने के बाद इसको पूरा ओपन कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसे ओपन कर लिया है। अब ओपन करने के बाद जो मार्जिन है उसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को करेंगे।
और यहाँ पर नीचे से इस तरह से फोल्ड करेंगे और ऊपर से यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर हम नीचे का फोल्ड कर दिए हैं, पाइपिंग बनाएंगे। तो पाइपिंग के लिए हमने जो औरेब पट्टियाँ कट की थी उनको ले लेना है। अब हम इनको इस तरह से रखेंगे। तो देखो यहाँ पर जैसे हमारा औरेब में पट्टी कट है वैसे ही औरेब में ही इनको जोड़ना है, क्योंकि अगर औरेब में नहीं जोड़ोगे तो आपकी पाइपिंग जो है वो बिल्कुल अच्छी नहीं आएगी। तो इसलिए इसको औरेब में ही पकड़ना है और औरेब में ही जोड़ देना है। अब जैसे हमने ये वाली पट्टी लगाई है सेम ऐसे ही आगे भी पट्टियाँ हम सारी लगाते जाएंगे। इस तरह से ये हमने यहाँ सारी पट्टियाँ जोड़ ली है। अब जो उल्टा साइड है यानी कि जो मार्जिन है उसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए इस तरह से डबल फोल्ड करके पट्टी को पकड़ेंगे। आगे से यहाँ पर हम इसकी कटिंग करेंगे और फिर इसको अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड कर देंगे। इस तरह से ये फोल्ड कर दिया। अब फोल्ड करने के बाद इसको हम ब्लाउज़ के गले पे इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर हम पूरे में सिलाई लगा लेते हैं और जो भी एक्स्ट्रा की पट्टी है उसे हमें कट कर देना है और पूरे गले पे इसको सिल देना है। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद जैसे कहीं पे मोटा है फैब्रिक या फिर जहाँ पर हमने जॉइंट लगाया था तो वहाँ पर जैसे एक्स्ट्रा का फैब्रिक है जितना बिल्कुल बराबर से एक तरीके की पट्टी को पूरी कटिंग करके निकाल देना है फैब्रिक को। और बस अब हम इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे, यानी कि यहाँ पर एक पाइपिंग रोल बनाएंगे और रोल बनाने के बाद यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो बस इसी तरह से पूरे में हम सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो धागा वगैरह जो भी निकले हुए हों उनको अच्छे से फिनिशिंग के साथ में कटिंग कर लेनी है, ठीक है। और इस तरह से ये हमने पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। पूरी पाइपिंग हमने रेडी कर ली है, आप देख सकते हो। तो ये रहा हमारा ब्लाउज़ कैसे सिलते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा, आपके सारे कन्फ्यूज़न भी दूर हुए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। Thank you.